आपनी मुलागात करावे छे अन्य वातों करिये छे अंत्रंग आज है अमारी साथ है एक यह वी व्यक्ती यह वी शक्षियत कि जे नाम इपोते पहचान छे रजे शर्मा जी हमारी साथ है रजे जी आपना सौगत है रजे जी सबसे पहले तो पूछना चाओंगा कि आपकी अदालत जनता की अदालत शायद हटके रजे शर्मा की अदालत बन गई है पहचानी जाती है इस फेस से इस कैरेक्टर से सकसेस एक हिस्ट्री बना दिये इस शो ने बहुत सारे पहलों की भी बात करेंगे लेकिन यहां तक पहुंच से पहुंचते जब शुरू हुई थी जर्नालिजम की तरफ पहला कदम वह बात करनी है आप से थोड़ा जनना भी चाहेंगे पहला जर्नलिजम का कदम मेरा प्रिंट मीडिया में था जानारदन ठाकूर एक जर्रलिस से आज वो दुनिया में नहीं है उनको एक रिसर्चर की ज़रूरत थी और मैं बी-कॉम ऑनर्स और एम-कॉम श्रीराम कोलेज आफ कोमर्स से करने के बाद में जो समर वेकेशन है उस वो मेरा पहला कदम था लेकिन जिसे कहें आफचारिक तौर पर पहला काम मैंने ओनलुकर मैगजीन में एजे ट्रेनी रिपोर्टर शुरू किया ये बात है उन्नी सो बैयासी की है अब करीब उननतीन साल हो गए इस प्रफेशन में प्रिंट मीडिया में काफी साल रहा अब अठारा साल हो गए इलेक्टरोनिक मीडिया में रजज़ जी रेकरगनाइज़ेशन मिलने में कभी वक्त लगता है क्योंकि ये फिल्ड ऐसा है कि कई लोग इस फिल्ड में चैलेंज समझ के इस फिल्ड को चूनते है लेकिन उनको रेकरगनाइज़ेशन बहुत देर से मिलत है रजज़ जी को रेकरगनाइज़ेशन कभ मिला जब लोगों ने सरहा की ये रजज़ जी में वो कॉलिटी है कुछ भी जो चाहते थे कि इस फिल्ड के लिए क्योंकि आज भी क्राइसिस है उस जवाने में भी क्राइसिस रही होगी अच्छे जर्नालिस्ट की कौन सा ऐसा इस्यू था जिसमें रजज़ जी को रेकरगनाइज़ेशन मिला यस हीज दा मैन जो कि इस फिल्ड में जर्नालिसम फिल्ड में आगे बहुत चाह सकते है किसने अप्रिसेट किया था इस मामने में बहुत सौभाग इशाली रहा मैं जब मैं प्रिंट में था तो मैं ट्रेनी कॉलमिस्ट थे ओनलुकर मैगजी ने वो मिलने आए उन्होंने का कि मैं एडिटर से मिलना चाहता हो तो मैंने का मैं ही एडिटर हूँ तो ने का आप कैसे एडिटर हो सकते हैं और कमरा चोड़के चले गए शोभाडे मुझे मिलने आई वो कॉलम लिखती थी लोगों ने चबीस साल के आदमी को हम कैसे एडिटर मान सकते हैं लेकिन जो स्टोरीज की जो रिपोर्ट्स की बहुत लंबी लिस्ट है बहुत लंबी फैरिस्ट है एडवेंचरिस्ट जनलिजम किया प्रिंट में पहली बार स्टिंग ऑपरेशन किया यह सब करने से यह पहला पहला मेरे के चंद्रा स्वामी जी यह बहुत इंटरेस्टिंग है आपको भी मालूम है आप इसी फिल्ट के और वक्त बहुत कम है लेकिन वो चंद्रा स्वामी वाला जो एपी सोड़ था पूरा शॉर्ट में मुझे सुनना है वीवर्स भी सुनना चाहेंगे तो बहुत लंबी क चंद्रा स्वामी ने चीट किया अगर आप उनसे बात कर सकें तो टाइनी रॉलन्ड उनसे मैं मिला उन्होंने बताया कि कैसे चंद्रा स्वामी ने उनको फाइम मिलियन डॉलर के लिए चीट किया उन्होंने पूरी स्टोरी बताई यह सारी कहानी थी हैरड्स वाह का जो स् लेकिन उन टेप्स में कुछ नहीं निकला, तो टाइली रॉलन उनके दुश्मन महने कि इनको फिक्स करना है, उन्होंने मुझे वो पूरी स्टोरी दी, अब उस स्टोरी पर चंदरा स्वामी का पॉंट वी चाहिए, यह जानने के लिए मैंने चंदरा स्वामी का अपरोच कि दिल्ली में जब मैं उनको मिलने गया, तो मेरे साथ में प्रतीश नंदी भी थे, बाहर कमरे में उनके जो सहयोगी थे, मामा जी वो बैठे हुए थे, और मामा जी ने कहा कि, स्वामी जी आपको इंटर्व्यू देंगे, बड़े अच्छे इंटर्व्यू देंगे, लेकिन एक बदमाश आदमी है, प्रतीश नंदी, वो उनके पीछे पड़ा हुआ है, वो इलस्टेटर्र विकली में उनके खिलाप छापना चाहता है, उनको कैसे फिक्स करेंगे, प्रतीश नंदी उत मेरे साथ में कड़े थे, उन दिनों टीवी का जमाना नहीं था, तो हमें चेह बैठे रहे और वो चंदरा स्वाम उनको बार-बार सेंज साब सेंज साब कहके अडरिस करते रहे, और फिर उन्होंने एक स्टेज इंटर्वी वो आई, जब उन्होंने मुझे कहा कि ये प्रतीश नंदी से कैसे निपटा जा सकता है, उन्होंने का शर्मा जी, साम, दाम, कुछ भी इस्तेमाल करें लेकिन वो इलस्टेटर्वी लिए मेरे कलाब स्टोरी नहीं आनी चाहिए, तो जब मैं ये बात कर रहा था, तो प्रतीश नंदी ने कहा उनसे, कि स्वामी जी एक बात बोलू, वो नंदी साब ये रजजद जी का बात बहुत सुनता है, शर्मा ज अगर प्रतीश नंदी आपके सामने आजाए, तो क्या होगा, उन्होंने का मेरा तीसरा नेतर खुल जाएगा, वो फस्म हो जाएगा, मैं देख सकता हूँ वाल केश्वरों में अपने घर पे वो नवे फ्लोर पर बैटा है, उसके कमरे में पीरे पर दे लेगे, तो ये सु उनको अपने आप एक इंट्रिव्यू में कैसे एक्सपोस किया, ये पढ़िए, तो ये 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 लेकिन ये बात आके अटकती है, सीधा सीधा सेंटर पे आ जाता हूँ की स्टिंग ऑपरेशन, कई बार क्रिटिसाइज होता है, मीडिया परसन जब भी कोई स्टिंग स्टिंग ऑपरेशन करता है, कहीं न कहीं उनके मंच्छा पे एक डाउट किया जाता है, आज की तारिक में, जिस दिरा से नमबर ऑफ स्टिंग ऑपरेशन बढ़ोतरी हो गई है, आपके पास भी ऐसे सवालात कही बार आया होंगे, जैसे आपने शक्तिन पूर वाला जो किय क्योंकि इसमें कोई दाइरा फिक्स नहीं कर सकते है, लेकि स्टिंग ऑपरेशन के बारे मेरी राही है, कि ये एक ऐसा वेपन है, जिसको रेरेस्ट ऑफ दी रेर सर्कम्स्टांस लेकिन अभी तो बहुत ही कॉमन हो गलत है, ये स्टिंग ऑपरेशन को हर रोज इस्तिमाल कर जब आपके पास कोई और रास्ता न बचे, जब आपके पास सामने वाला आद्बी बात करने को तैयार नहीं हो, जब आपके पास में किसी को एक्सपोस करने के और इशू भी इतना बढ़ा हो कि उसको एक्सपोस करने के लिए स्टिंग ऑपरेशन का इस्तिमाल करना ही चाह यह लेकिन जहां वाकर में जरूरत हो और यह यह फैसला करना राजर जी यहां रोकूंगा यह बात स्टिंग ऑपरेशन के और खास करके जहां सेंटर पे हाती है जब बैजिक टॉपिक आता है कि दा एथिक्स ऑप जनालिजम उस पर बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बा रजर जी साथे घणी बदीवा तो एक नानगणा विराम पच्छी नहीं रजर जी स्टिंग ऑपरेशन के साथ साथ बात जूड़ती है कई एथिक्स ऑफ जनालिजम आप इंस्टिटूट भी चलाते कई लोग फॉलोवर हैं आपके कई लोग मानते कि मुझे रजर जी जैस इस फिल्ड में एक मकाम पर पहुँचना है आपने कई लोगों को सला भी दी होगी जो गुरू कंठी बोलते है ऐसे कई अपने शीशों को पहना ही भी होगी लेकिन इंस्टिटूट में भी सिखाया जाता है एक चेप्टर भी आता है कि एथिक्स ऑफ जनालिजम मुझे बह एथिक्स of एडिटरिंग छीफ एथिक्स ऑफ बीरो चीफ उसकी हिसाब से फोलो करना होता है मैं अपने सम्पाद्गों को अपनी एडिटर स्टस्टाफ को एक बात बार-बार कहता हूँ जो मेरी पॉलिस्टी है एथिक्स के बारे में मौरल के बारे में किस तरह की स्टोरी करने चाहिए उसके बारे में मैं उसे कहता हूँ कि आप वो स्टोरी मत करिए जो मुझे खुश करें वो स्टोरी मत करिए जो आपके मैनेजिंग एडिटर को खुश करें वो स्टोरी मत करिए जो आपको खुश करें वो करिए जो वियूर को खुश करें और इसलिए शायद इंडिया टीवी पर बार बार लगा जाता है कि भूतों दिखा देते हैं, साधु बावा जी को दिखा देते हैं, क्या-क्या, इसी वज़ा से आपको लगता है कि उससे भी और खूस रहते हैं? यह चार्ज साल बर पहले आप लगाते हैं तो मैं मान लेता, लेकिन पिछले साल बर में हमने पूरी प्रोग्रामिक को चेंज किया है, हमने इंडिया टीवी को किनाया लूक दिया है, अब हमने भूत, प्रे, सांप, इस तरह की स्टोरीज को खटा है, और इसके बावजूद इंडिया टीवी नंबर बन बना हुआ है तो ये एक हमारी सक्सेस है हम कहते हैं न्यूज इस बैक वाकरी में लोग वापस फिर से न्यूज देखना चाहते है ये लगता है कि व्यूर को भी मैचुरिटी आने में थोड़ा सा वक्त लगता है और हम अपने आपको व्यूर के हिसाफ से ढालते है आज व्यूर को लगता है कि स्पीट से खबरें, करपशन पर खबरें, बैमानी पर खबरें टेरिरिजम पर खबरें वो देखना चाहता है और वो हम इंडिया टीवी पर देते है लेकिन आप जो एथिक्स की बात कर रहे थे मूल बात यह है कि किसी भी पत्रकार का किसी भी टीवी चैनल का, किसी एखबार का अस्तित्व तब रहेगा जब उस पर लोग भरुसा करेंगे ट्रस्ट करेंगे, उसकी क्रेडिबिलिटी होगी वरना उसको कोई मतलब नहीं है, सौ चैनल हों, उसको कोई नहीं देखेगा, और मैंने अपनी जीवन में एक ही चीज़ अचीज़ की है पब्लिक का ट्रस्ट, जनता के सामने और मैं इस चीज़ का हमेशा इधान रखता हूँ, ऐसा कोई काम हमारे हाथ से नहों, जिसमें पब्लिक को लगें कि ये काम दो नहीं है ये एथिक्स जो बताया, बिल्कुल बिल्कुल ये जो आपने अपनी सोच बनाए कि कोई काम ऐसा नहों कि जिससे पब्लिक का कुछ नुकसान हो या तो उन तक कोई गलत चीज उन तक पहुँच है मैं बैक डेस में आ जाता हूँ, कई चीज ऐसी होती है रजज़ जी की जो सीधा बच्पन से सिखी जाती है पढ़ाय कितनी भी कर लियो, लेकिन जैसे आपने अपनी सोच बताई वो सोच कही न कहीं बैक ओफ माइंड बच्पन में आई होगी मुझे बच्पन के बारे में जाना है रजज़ जी को बलेजर पहन के कई लोगों को छुटिया उनकी आपने कर दी है ऐसे तो रजज़ जी को बहुत देखा, लेकिन बेक डेस, जहां पर ममी पापा, अचानक तो बीम डबली या ऐसी ओडी में घुमते नहीं होंगे वक्त ऐसा भी आया होगा, कहीं ना कहीं आज अकेले बैठके भी, या तो बहुत ही नियर्स और डियर्स जोंगे, उनके साथ शेयर करते हो ऐसा कोई हदसा जहां बता पाए, जो आद तक शायद नहीं बता है आपने एक दुखती रख पे हाथ रख दिया, मेरा जो बच्पन है बहुत गरीबी में बहुत गरीबी मतलब बहुत गरीबी दस भाई दस का कमरा था, सबजी मंडी में, तीसरी मंजिल पर, उस दस भाई दस के कमरे में साथ भाई, मा, पिताजी, बहन ये कहां कौन से टाउन की बहुत? ये दिल्ली में सबजी मंडी जगा है, एकदम पुरानी दिल्ली का गंदा सा एरिया है नहाने के लिए मुझे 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 वापस आया और मैंने अपने फादर से का कि मैंने काओ कि पापा वो उसके घर में टीवी देखने गए थे उन्हें दर्वाजा बंद कर दिया मुझे इस बात की बहुत तक्लीफ है तो इनूने का कि यह कौनसी बड़ी बात हुई कि किसी दूसरे के घर टीवी है और किसी तीसरे आदमी को देखने के लिए आप आँ जाए बड़ी बात तो तब होगी जब तुम टीवी पर आओ और तुम्हे देखने के लिए लोग आए और ये बात कहीं मेरे सबकॉशनस पे रह गई और आज जब मैं इस मुकाम पर खड़ा हूँ तो बार-बार मुझे उनकी बात याद आती है एक दिन मैंने उन्हें का कि भूख है गरीबी है बहुत तकलीफ है तो उन्हें ने का कि देखो ये जीवन एक भट्टी है अगर सोना हो तो इस में से तप करके निखर करके बाहर निकल जाओगे अगर सोना नहीं हो इस भट्टी में भस्म हो जाओ ऐसे जीवन की क्या सब्रूरत ऐसी छोटी छोटी बातों ने दिलो दिमाग पर असर किया और मैंने जीवन को एक चुनौती के रूप में लिया लेकिन इस मन्जिल तक पहुँचने में कई बार कई ऐसे मौके भी आये होंगे रजज़ जी ये बात जरा कोशिश करो की मत दिखाओ बाद में समझ लेंगे एक लेवल तक पहुँचने के बाद ऐसे सोदे के लिए भी कई बार आये होंगे बहुत बार ऐसे लोगों ने धमकी भी दी, लोगों ने खरीदने की कोशिश की, लोगों ने ब्राइब करने की कोशिश की, लेकिन जो में जीवन के नियम थे, सिध्धान थे, प्रिंसिपल थे, कि सिध्धानतों से समझोता नहीं करना है, मिट जाएंगे लेकिन छुकेंगे बिकेंगे नहीं इन सिध्धान्तों ने हमेशा मदद की मैं हमेशा अपने बच्पन को अपने जीवन के जो तकलीफ के दिन ते उनको याद करके अपने अंदर एक टाकत का आपके आपने बता है कि बहुत तकलिफ भी थी और पापा कहीं ना कहीं वो सिध्धांद भी छोड़ना नहीं चाहते थे यहां तक तो ठीक है लेकिन वो सिध्धांद आप में डालना भी चाहते थे उस वक्त बच्पन में या तो थोड़ी थोड़ी फुटी हुई जवानी होगी उस स्कूल नहीं हो पढ़ने के लिए तो गलती करने का स्कोपी नहीं था इतनी गरीबी थी इतनी तकलीफ थी कि मुस्कुराने का भी टाइम नहीं था सिरफ अंदर एक ही आग थी कि किसी तरह से बाहर निकले तो घर में एक जूसरी को कौन किसको डाटेगा सब भूके थे सब बिमार थे परिशान थे तो ऐसी स्थिती में मुझे याद ही नहीं है कि कभी किसी तरह को डाटने के जरूत पड़ी हो यह जरूर मुझे कहते थे कि भाई आप 18 गंटे से लागातार पड़ रहे हो अब रुप जाओ अब थोड़े देर सो जाओ कभी कभी दो दो तीन तीन खाने के लिए नहीं मिलता था मुझे याद है कि अमेरिका से जो ड्राइब पाउडर है दूद का वो गरीबों को बढ़ता था तो लाइन में खड़े होके वो डबा लेकर आ जाते थे उसको गरम करने के लिए कुछ नहीं होता तो कागस जला के गरम करके और उसमें नमक डालके वो दूद को पी लेते थे कई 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 दिन ऐसे काम चलता था तो ऐसी परिस्ट्यों में सरफ अंदर एक ही आग थी संगर्ज की आग थी अंदर एक ही लालसा थी कि इस गरीबी की तप्तियों आग से कैसे बाहर निकले अब पापा के बारे म बहुत बता है ममी जी के बारे में शायद में माँ बहुत बिमार थी और मेरे बच्पन में मैं जब पांच्छे साल का था तब ही इनकी डेथ हो गई तो उनसे मुझे बहुत ज्यादा इंट्रेक्ट करने का बहुका नहीं मिला मैं जब चौती क्लास में पढ़ता था शायद को प्रिस्थिचियों का सरकम्स्टांसेंस का लोगों का जिन जिन लोगों से मिलता हूँ हर आद्मीं से कुछ झा कुछ सीखने की कोश़िश कर तो आप मैं आज आप से यहां बात कर रहा हूं मेरी कोशिछ ब्रेगी कि आप से भी मैं कुछ सीखू कि कि किस तरह से आप inード GOOD लेकिन उजे एक पार आगे स्क्रिन पे चलो देखना है ऐसी कौनसी सक्षियत है जिसको देखना पसंद करते हो मुश्किल है कि मैं किसको देखना पसंद करता हूं नहीं बुरा नहीं लगेगा क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है लेकिन जो मेरा खुद का लुक है, जो अपेरेंस है, जिसका आप दिक्र कर रहे हैं, उसका क्रेडिट मेरी पत्निक हो जाता है. उन्होंने मुझसे जादा समय टीवी में लगाया, जब मैं टीवी में आया, उससे पहले से वो टेलिजनिम प्रोड्यूसर थी, हम लोगों ने साथ काम किया, और साथ काम करते करते हैं, हमारी मित्रता हुई और फिर हम 2000 में शादी हुई कटे रहें, लेकिन मेरा लुक्स कैसा हो, मैं क्या पहनू, कैसा दिखे, चेहरा कैसा हो, ये सब वो ध्यान रखती हैं, और इसमें उनको महारत हासिल है, और इसमें इसमें शायद जो नॉर्मल एक ऐसा भी होता होगा, कि इतने सालों के बाद भी, एक बाद पे तो शायद टोकते होंगे, कि यार ये तो गुसा आता है? आता था, अब नहीं आता, लेकि पिछले छे-साथ साल में मैंने उस पर ने लगए है. कौन सी इसी खास करके कौन सा एरिया है जिसमें सबसे ज्यादा बढ़क जाता है, जब कोई आप नहीं मूर्खता करे, जब कोई आप नहीं समझाने के बात भी बात को स और मैं पिछले छे-साथ साल में इस चीज को मैंने अन्ने इंतरण किया है. पन है, फिर भी आप इतना तो नहीं रखा है, जितना आप अपने जो कटगरे में बिठा थे अपने गेस्ट को. रज़त जी, गेस्ट को इन्विटेशन भेजना होता है, प्रोग्राम के लिए, कन्फरमेशन भी आ जाता है. स्टूडियो में आने के बाद शायद अप्देर रेकॉर्ड बाते भी होती होगी. रज़त जी, ये मत पूछना. या तो पहले, जब अपन्डमेंट के टाइम पे, जब फिक्स करते हैं उनके साथ, हम आने का टाइम, तब भी कहा होगा कि, इसके बारे में मत पूछिएगा. मुझे मालूम है, एक दो किस्से खास करके, जो आपने, वो न पूछने पर आपने कहे दिया था, कि अगर ये न पूछना है, तो मैं इंट्रू नहीं करूँगा. ऐसी, अंदरूनी बात है, जाननी है इस शो में. सभी केसिज में, मेरा ये फैसला होता है, कि अगर कोई आदमी के कोई रस्ट्रिक्शन लगाना चाहता है, किसी विश्य पर रोक लगाना चाहता है, ये मत पूछिए करना चाहता है, तो मैं उनको अपना इंविटेशन बिट्रू कर लेता हूँ. मुझे ऐसे गैस्प नहीं चाहिए, जो मेरो पर बंधन लगाएं. क्योंकि मैं उनसे क्याता हूँ, कि मैं अपने लिए नहीं पूछ रहा हूँ. मैं ये जनता के लिए पूछ रहा हूँ, पब्लिक के लिए पूछ रहा हूँ. अगर हिमा मालिनी का मैं आपके एक्जामपल बताता हूँ, वो नहीं चाहती थी कि मैं हिमा मालिनी से जब सवाल पूछू तो धर्मिंद्र जी के बारे में पूछू. तो मैंने उनको का आप हिमा जी बताईए, पब्लिक क्या सोचेगी? हिमा मालिनी से मैं पूछू हूँ, धर्म जी के बारे में नहीं पूछूँगा, तो लोग सोचेंगे ये रजाज जी ने कैसे क्या? तो तीन साल तक मेरी उनसे ये तकरार चलती रही. फाइनली उन एग्री हुई कि ठीक है, आप दो सवाल पूछ लीजे. तो मैंने का नहीं तीन सवाल पूछ लीजे, तो नेगोशेट करते एक तीन सवाल पर बात अटकी. और फिर मैंने उनको वो सवाल पोचे उन तीन सवालों में सारी की सारी कहानी उनकी पहली बार बाहर आई शायद ऐसा उमा भारती जी के साथ भी हुआ था उमा भारती को भी था कि उनके कोई परसनल लाइफ के बारे में कोई सवाल पोचे लेकि उनसे मैंने तो मैंने कोई समझाता नहीं किया मैंने उनको अच्छी तरह से पूछा लेकिन इसके सामने कई गेश्ट ऐसे भी होंगे कि सामने से कहते होंगे कि रज्जा जी ये तो खास पूछना राखी जैसे कोई गेश्ट राखी सावन जैसे नहीं कोई कहता क्योंकि उनको मालूम है कि मैं सब कुछ पूछी लेता हूं और जो relevant चीज़ होगी वो पूछूँगा ऐसा नॉर्मली कोई नी पूछता लेकिन एक मेरा नियम है प्रोग्राम के recording के बाद 18 सालों के मैं हर गैस्ट से यह कहता हूं कि इस प्रोग्राम में कोई चीज आप ने कोई खलत कह दिया हो आपके मुझ से स्लिप हो गया हो या कोई ऐसी चीज जो मैंने आपको लगे कि यह समाज के सामने ही नहीं जानी चाहिए उसको एडिट करना हो अगर कोई कह दे तो मैं एडिट कर देता हूं और वो हमेशा-मेशा के लिए एरेज कर देता हूं रजी जी कई बार ऐसा भी हुआ है कि सामने बैठे हुए गेस्ट ने कुछ बोल दिया कुछ परिपरेशन करके गए थे सवालात होते रहते साथ में एक back of the mind भी रहता है कि इसके बाद ये पूछना है इसके बाद ये पूछना है ये situation आ गई तो यही पूछ लेना है punchline ये मुझे देनी है इस पूरे शो में कई बार ऐसा भी हुआ होगा कि सामने बैठे हुए guest के किसी जवाब के बाद शायद wordless बन गए या sum बन गए है हाँ ऐसे इसे incident हुए है ऐसे incident हुए है मैं आपको उताता हूँ आटल बेहरी वाजपई जब आपके अदालत में आये तो उस समय ये तब की बात है जब शंकर सिंग बागेला ने मलेज को लेके एक हवाज़ाद में बिठा के वो हजराओ ले गए थे और भारती जनता पार्टी की पूरी जो morality है उसके पर सवाल खड़े हो गए थे और मुझे लगता था ये वाजपई जी पर एक दम ऐसा सवाल होगा कि वो जवाब नी दे सकेंगे वो कह रहे थे कि हमारी पार्टी आदर्शों की पार्टी है हमारी पार्टी मूलियों की पार्टी है तो मैंने कहां साब हमने आपके पार्टी के आदश भी देखे, आपके पार्टी के मूली भी देखे आपके पार्टी के कनेता MLS को हवाई जहत में बिठा करके खजराओ ले गए मुझे लगा था अटल जी निरुत्तर हो जाएंगे उन्होंने कहा कि कभी-कभी घर में जवान बेटे की मौत हो जाती है इस कार्थ यह नहीं कि कोई माँ अपने बेटे को जवान देखना नहीं चाहती गुजरात में जो हुआ वो एक दुरखटना थी, हम कोशिश करेंगे ऐसी दुरखटना हैं दुबारा नहीं उन्होंने जब यह कहा तो मेरे शरी में सेहरन हो गए और मेरे पास कोई जवाब नहीं था इतना और उस पूरे इंटर्वी को दुरान कई बार ऐसे इंसेंट हुए वो नॉन प्लस कर दिया कई लोग ऐसे होते हैं जिनको कहीं मेरे उपर सामने को जवाब आजाता है तो उनको नॉन प्लस को यह रेनुका चौधरी से जब आपकी अधालत मी थी तो उन्होंने मुझे पूछा कि रजजजी आपकी शादी हो गई मैं उनके हस्बंड के बारे में कुछ पूछ रहा थ सल्मान खान अभी रिसेंटली आए थे तो सल्मान खान को लगता था कि मैं उनको बहुत खीचने वाले हो बार बार मुझे चाहिए सर आप मेरी क्लास लेने वाले हैं सर आप मुझे हरकड़ने वाले मैंने का नहीं मैं आप से सवाल पूछ हूँ का बाकी कहना आपका तो चलता रहा तो बाद में उन्होंने मुझे कहा कि सर आप बहुत पिट हैं सर यह कैसे आप करते हैं और एक सिच्वेशन में उनने का कि एच्छा आप यह होड़ होड़ दमंग पर उन्होंने डांस करने के लिए का तो ठीक है मैंने का चलिए एक नई तरह की चीज वीवर्स क लिए मिलेगी और वो कह रहे हैं मैं लाइव शो है मैं कैसे ना करूँगा तो ऐसे इंटरेसिंग इंसिडेंट्स कई बार होते हैं यह आपने बताया कि शायद लाइव शो में अगर ना करे तो अच्छा भी लेगा और अगर किया तो भी अच्छा लगेगा वीवर्स को अर और बहुत ही अच्छी तरह सा आपने लेकिन फिर भी वो अंदर एक जो रहता है कि पूछ लेता हूँ कि मेंस्ट्रिम में अभी शायद आने वाले दिनों में यही स्टोरी रहेगी अन्ना हजारे वाली लोगपाल बिल वाली काले धन का मामला आप क्या मानते हो क्योंकि इसी फिक आपने अपना गुसा भी जाता है था कि कहीं ना कहीं एक गेम प्लान हो गया है एक ऐसा इस्यू जिसके ओपर हिंदुस्तान की हर एक जनता हर एक नागरिक जो एक जूटों के सामने आ सकती लेकिन इतने बड़े मिशन को टाइं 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 फिश कर दिया आतंगमाथ से लड़ाई का या सबाल महँगाई का ये ऐसे सवाल हैं जो आम आदमी के दिल को चुग गया है सरकार को इन पर जवाब देना है वो जवाब नी कर पारे है औरूजिशन पार्टी को बी जेपी को इसके लिए आंदोलन चलादाना है वो आंदोलन खड़ा नही वैक्यूं को फिल किया स्वामी राम देव ने, इनके साथ पब्लिक खड़ी हुई, पब्लिक सेंटिमेंट खड़ा हुआ, इन्होंने वो सवाल उठा है जो आम आदमी के के related सवाल है, और जो सवाल विरोधी दर ठीक से नहीं उठा पाये थे, इसलिए क्या हुआ कि ये लोग लीडर बन गए और opposition पार्टियों को इनके पीछे चलना पड़ रहा है, मुझे लगता है ये सवाल इसलिए बढ़े हैं क्योंकि आम आदमी इससे जुड़ा हुआ है, ये इसे इमानदारे आदमी का क्या करें जो एक इमानदार सरकार ना दे सके, ऐसे इमानदारे में क्या करें जिसकी सरकार में एक के बाद एक भरस्टा चार की चीज़ें सामने आए, मुझे रगता है ये इन चीज़ों ने आब आदमी को बहुत हट कि रजी प्रशाद मंतरी की बात निकली तो एक्सेप्टनसी के लिए बहुत सारे क्वेशन मार्क कोई ऐसा टॉप लिडर टॉप लेवल का लिडर नहीं है जिसको और इंडिया में एक्सेप्टनसी मिले देर आर फोर थी फोर फाइव ऑप्शन्स अगर आप की इन लो राहुल जी को जिस तरह से बबल की तरह आजाता है कि सी एम जो है इस अ केंडिडर आफ पी एम अडवानी जी कहीं अपना नूर देरे देरे खो बैठ है क्या लगता है कि कोई ऐसा एक दो तीन लीडर जो पूरे हिंदूस्तान में सब के उपर अपना प्रभाव डाल सके बूजे ही लगता है कि आज क कि विदेश नीथी पर रक्षा नीथी पर अर्थिक नीथी पर इन सब लों कि क्या पॉलिसी होगी क्या थिंकिंग होगी उसके बारे में कोई क्लेरिटी नहीं है सिरफ व्यक्ति को देख करके फैसला करना या बड़ा है या तो एज ग्रूप के हिसाब से कोई यंग होना च कि यह आई यह नहीं मानता हूं जी मैं यह नहीं समझता हूं कि कोई यूथ होगा तो अच्छा कर देगा कोई बुड़ा होगा तो अच्छा नहीं करेगा मुराजी देशाई जब परधानमंतरी बने थे उनकी एच बहुत थी लेकिन इनोंने ब्रियंट सरकार चलाई थी उ सरकार के जो बेफ़कूफी के खर्चे थे उनको रोका बहुत अच्छा काम किया था सरदार पटेल को अगर मौका मिलता सरकार चलाने क्शायद बहुत अच्छी सरकार चलाते उसमें उम्र का तकाज़ा नहीं था तो मैं यह नहीं मानता कि कोई यंग होगा तो अच्छी चल मुझे प्रदान मंतरी बनना है यह एजिंडा लेकर जो लोग चल रहे हैं वो इस देश को अच्छे सरकार नहीं दे सकते हैं तैसर जी गुजरात में है लास्ट में लास्ट में गुजरात के लिए और मोदी जी के लिए आपके अपने वीचा देखे नरिंडर मोदी ने कर बोलना चाहिए सफाई देनी चाहिए चुकि वो बोलते नहीं है तो इसलिए लोग इस चीज का फाइदा उठाते हैं उनको सामने आकर अच्छी तरह से जवाब देना चाहिए मैं तो उनको कई बार इन्वाइट कर चुका हूँ आपके कारेक्रम के माद्दम से उनको इन अरवडों मरिश्वेक नवाती धी साथे त्या सुरे जाप्स, नमस्कार. Thank you very much.